नमस्कार, INBCN NEWS के DIN VISHESH कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। हर साल 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस के तौर पर लुई ब्रेल की जयंती मनाई जाती है। ब्रेल लिपि के आविष्कारक लुई ब्रेल का जन्म 4 जनवरी 1809 को फ्रांस में हुआ था। ब्रेल एक ऐसी भाषा है जिसका उपयोग दृष्टिबाधित लोग पढ़ने और लिखने के लिए करते हैं। लुई ब्रेल अपने आविष्कार के कारण दुनिया भर में दृष्टिबाधित लोगों के लिए एक मसीहा बन गए थे।
जीते जी ब्रेल के काम को उचित सम्मान नहीं मिला, लेकिन मरणोपरांत उनके काम को तवज्जो मिली। उनके सम्मान में 2019 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा विश्व ब्रेल दिवस अनुमोदित किया गया। विश्व ब्रेल दिवस पहली बार 4 जनवरी 2019 को मनाया गया था। लुई ब्रेल ने एक दुर्घटना में 3 साल की उम्र में अपनी दृष्टि खो दी थी। उनकी आंखें संक्रमित हो गई और ब्रेल पूरी तरह से अपनी दृष्टि खो बैठे थे। अपनी दृष्टिहीनता के बावजूद ब्रेल ने अकादमिक रूप से उत्कृष्ट प्रदर्शन किया और एक छात्रवृत्ति पर Royal Institute for Blind Youth चले गए। जब वह संस्थान में अध्ययन कर रहे थे तो उसी दौरान ब्रेल ने अंधेपन से पीड़ित लोगों को पढ़ने और लिखने में मदद करने के लिए एक स्पर्श कोड विकसित किया, जिसे बाद में ब्रेल लिपि के नाम से जाना गया। स्कूल के दिनों के दौरान लुई ब्रेल की मुलाकात सेना के कैप्टन चार्ल्स बार्बियर से हुई, जिन्होंने सेना के लिए एक विशेष क्रिप्टोग्राफी लिपि का विकास किया था, जिसकी मदद से सैनिक रात के अंधेरे में भी संदेशों को पढ़ सकते हैं। बाद में ब्रेल ने कैप्टन बार्बियर की सैन्य क्रिप्टोग्राफी से प्रेरित एक नई विधि का निर्माण किया। तब उनकी उम्र करीब 16 वर्ष की थी। कूटलिपि 12 बिंदुओं पर आधारित थी। 12 बिंदुओं को 67 की पंक्तियों में रखा जाता था। हालांकि तब इसमें विराम, संख्या और गणितीय चिन्ह मौजूद नहीं थी। लुई ब्रेल ने इसमें आगे और सुधार करते हुए 12 की जगह 6 बिंदुओं का उपयोग कर 64 अक्षर और चिन्ह का आविष्कार किया था, जिसमें उन्होंने विराम चिन्ह, संख्या, बढ़ और संगीत के नोटेशन लिखने के लिए भी जरूरी चिन्ह उपलब्ध कराए थे। उनकी इस लिपि को ही ब्रेल लिपि के नाम से जाना जाता है।
हिंदी एवं बंगाली फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता प्रदीप कुमार को ऐसे अभिनेता के तौर पर याद किया जाता है जिन्होंने 1950 और 60 के दशक में अपने ऐतिहासिक किरदारों के जरिए दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया। उस जमाने में फिल्मकारों को अपनी फिल्मों के लिए जब भी किसी राजा, महाराजा, राजकुमार अथवा नवाब की भूमिका की जरूरत होती थी तो वह प्रदीप कुमार को याद करते थे। आज ही के दिन 1925 में उनका जन्म हुआ था।
पश्चिम बंगाल में 4 जनवरी 1925 को एक ब्राह्मण परिवार में प्रदीप कुमार का जन्म हुआ। प्रदीप कुमार बचपन से ही फिल्मों में बतौर अभिनेता काम करने का सपना देखा करते थे। इसी सपने को पूरा करने के लिए वह अपने जीवन के शुरुआती दौर में रंगमंच से जुड़े। हालांकि इस बात के लिए उनके पिताजी राजी नहीं थे। 17 वर्ष की उम्र में प्रदीप कुमार अपने सपने को साकार करने के लिए मुंबई आ गए। मुंबई आने के बाद वह कैमरामैन धीरेन डे के सहायक के तौर पर काम करने लगे।
वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में उनकी मुलाकात निर्देशक देवकी बोस से हुई। देवकी बोस को प्रदीप कुमार में एक उभरता हुआ सितारा दिखाई दिया और उन्होंने अपनी बांग्ला फ़िल्म अलकनंदा में काम करने का मौका दिया। इस फ़िल्म के ज़रिए प्रदीप कुमार बतौर अभिनेता पहचान बनाने में भले ही सफल नहीं हुए, लेकिन एक अभिनेता के रूप में उन्होंने सिने करियर के सफ़र की शुरुआत कर दी। इस बीच प्रदीप कुमार ने एक और बंगला फ़िल्म भूली न्याय में अभिनय किया। फ़िल्म भूली न्याय ने बॉक्स ऑफ़िस पर अपनी सिल्वर जुबली पूरी की। इसके बाद प्रदीप कुमार ने हिंदी फ़िल्म की ओर भी अपना रुख कर लिया। उनके उत्कृष्ट अभिनय से सजी अनारकली, ताजमहल, बहू बेगम और चित्रलेखा जैसी फ़िल्मों को दर्शक आज भी भूले नहीं हैं।
भारतीय हिंदी सिनेमा के एक महान संगीतकार के रूप में प्रसिद्ध आर डी बर्मन का पूरा नाम राहुल देव बर्मन था और फिल्मी दुनिया में वे पंचमदा के नाम से विख्यात थे। उन्होंने अपने करियर के दौरान लगभग 300 फ़िल्मों में संगीत दिया। मधुर संगीत से श्रोताओं का दिल जीतने वाले संगीतकार राहुल देव बर्मन के लोकप्रिय संगीत से सजे गीत चिंगारी कोई भड़के, कुछ तो लोग कहेंगे, पिया तू अब तो आजा आदि है। आज ही के दिन उन्नीस सौ चौरानवे को उनका निधन हुआ था।
आर डी बर्मन कोलकाता में जन्मे थी। कहा जाता है कि बचपन में जब ये रोते थी तो पंचम सुर की ध्वनि सुनाई देती थी, जिसके चलते इन्हें पंचम कहकर पुकारा गया। कुछ लोगों के मुताबिक अभिनेता अशोक कुमार ने जब पंचम को छोटी उम्र में रोते हुए सुना तो कहा कि ये पंचम में रोता है, तब से उन्हें पंचम कहा जाने लगा। इन्होंने अपनी शुरुआती शिक्षा बालिंग्स गवर्नमेंट हाई स्कूल से कोलकाता से ली थी। बाद में उस्ताद अली अकबर खान से सरोद भी सीखा। इनके पिता सचिन देव बर्मन, जो खुद हिंदी सिनेमा के बड़े संगीतकार थे, इन्होंने बचपन से ही आर डी बर्मन को संगीत की दाव पे सिखाना शुरू कर दिया था। राहुल देव बर्मन ने शुरुआती दौर की शिक्षा बालिंगुंगी सरकारी हाई स्कूल कोलकाता से प्राप्त की। केवल नौ बरस की उम्र में उन्होंने अपना पहला संगीत ए मेरी टोपी पलट के को दिया, जिसे फ़िल्म फंटूश में उनके पिता ने इस्तेमाल किया। छोटी सी उम्र में पंचम दा ने सर जो तेरा चकराए की धुन तैयार कर ली, जिसे गुरुदत्त की फ़िल्म प्यासा में लिया गया। एस टी बर्मन हमेशा आर डी बर्मन को अपने साथ रखते थे। इस वजह से आर डी बर्मन को लोकगीतों, वाद्यों और ऑर्केस्ट्रा की समझ बहुत कम उम्र में ही हो गई थी। जब एस टी आराधना का संगीत तैयार कर रहे थे तब काफी बीमार थे। तब आर डी बर्मन ने कुशलता से उनका काम संभाला और इस फ़िल्म की अधिकतर धुनें उन्होंने ही तैयार की। आर डी बर्मन को बड़ी सफलता मिली अमर प्रेम से। चिंगारी कोई भड़के और कुछ तो लोग कहेंगे जैसे यादगार गीत देकर उन्होंने साबित किया कि वे प्रतिभाशाली है।
BCN news के DIN VISHESH कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।